Hello everyone, I am Mohit Bhatia और NEET 2020 की Exam हो चुकी है एंड I hope हम सबके Exam काफ़ी अच्छी गई हो। फिजिक्स के पेपर को लेकर हम लोग इस वीडियो में एनालिसिस करने वाले हैं बच्चों, और हम लोग दो चार बातों पर डिस्कशन करेंगे। पहले तो सारे क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं फटाफट, उनकी answers मार्क कर लेते हैं, ठीक है, ताकि अपने एंड पर क्लियर है भाई कहाँ पे क्या हुआ नहीं हुआ। और उसके बाद हम लोग थोड़े Cutoff पर भी बात करने वाले हैं और एक बेसिक पेपर एनालिसिस भी कर लेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं बच्चों। अ, मेरे पास ई वन सेट की एक पेपर आई है, एक बच्चे ने मुझे दिया था, तो मैं उसी से सॉल्व कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 136 है, तो मैं, अ, इसे नीचे पीडीएफ में भी शेयर कर दूंगा, आप लोग उसको चेक कर सकते हो, ठीक है। मैं क्वेश्चन रीड भी करता रहूंगा फटाफट, तो सुनना ध्यान से। For which one of the following Bohr model is not valid. पहला क्वेश्चन, भाई बोर मॉडल किसके लिए वैलिड नहीं है? भाई आउटर मोस्ट शेल में क्या होना चाहिए? एक इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। ऑप्शन कौन सा होगा इसमें से फिर? नियॉन। नियॉन में क्या होता है भाई? आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन तो ज्यादा होता है। मेरे यहां पर ऑप्शन नंबर ये 4 है, ठीक है ना। चार ऑप्शन में एक option singly ionized neon atom, वो वाली ऑप्शन राइट होगी। Next 137, the ratio of contribution made by the electric field and magnetic field component, uh, to the intensity of electromagnetic wave is. तो भाई 137 नंबर है, ई और बी, मतलब कितना पार्ट ऑफ ई और कितना part of B, uh, EM wave में इन लोग अपना अपना कंट्रीब्यूशन करता है, तो दोनों बराबर से कंट्रीब्यूट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे electric field to magnetic field की रेशियो की बात नहीं, यहाँ पे कंट्रीब्यूशन की बात है। ये वन इस टू वन हो गया, ठीक है। बहुत सारे बच्चे शायद यहाँ पे सी इस टू वन कर रहे हैं, तो बच्चों यहाँ पे electric field to magnetic field का रेशियो बात नहीं किया गया, कंट्रीब्यूशन का बात किया गया, दोनों बराबर से कंट्रीब्यूट करते हैं, तो ऑप्शन नंबर 2, ठीक है, option number 2। 138, next question, the Brewster's angle for an interface should be. तो भाई ब्रूस्टर्स एंगल क्या होता है कि, uh, tan theta P से डिनोट करते हैं। I guess सारे बच्चों को पोलराइजेशन में टॉपिक पढ़ाया जाता है, पोलराइजेशन की एक टॉपिक है ये। ये अगर थीटा पी है तो यहाँ पर जो लाइट निकलते हैं वो सारे पोलराइज्ड लाइट होते हैं, है ना। तो भाई सबको पता है ना, यहाँ से यहाँ जब जाते हैं तो ये एक डेंसर मीडियम होता है, तभी यहाँ पे जो रे होती है नॉर्मल की तरफ बेंड करती है। तो ये म्यू का वैल्यू जनरली क्या होता है, ग्रेटर देन 1 होता है। तो ये ग्रेटर देन 1 मतलब यहाँ पे ग्रेटर देन 1 मतलब theta P must be greater than 45 degree, because 45 से छोटे में क्या होता है, tan theta less than 1 होता है। तो मेरा थीटा पी, अ, 45 से बड़ा होना चाहिए और 90 नहीं होना चाहिए, because 90 undefined हो जाता है। तो the angle, the Brewster's angle for an interface should be, मतलब ये एंगल कितना होना चाहिए, 45 से लेकर 90 के बीच, 90 बराबर नहीं होना चाहिए और 45 के बराबर नहीं होना चाहिए। तो मैं अगर बात करूँ तो यहाँ पे मेरे ऑप्शन में है ऑप्शन नंबर 3, 139, ठीक है। तो 139 पे चलते हैं। Okay, a cylindrical, a cylinder contains hydrogen gas at pressure of 249 kilo pascal and temperature 27 degree Celsius. तो, अ, प्रेशर बता दिया गया, ठीक है, प्रेशर 249 किलो पैस्कल है और टेम्परेचर बता दिया गया 300 केल्विन। क्वेश्चन है डेंसिटी बताना है, तो बच्चों क्या करेंगे, PV equals to nRT, thermodynamic straight question है, अपने इस PV equals to nRT में लिख देंगे PV equals to M by M naught into RT लिख सकते हैं ऐसे, और यहीं से ये M by V हो जाएगा डेंसिटी और बचेगा P into M naught by R T equals to density, yes और नो, ये M by volume हो गया डेंसिटी। तो अपने पास यहाँ पे पुट कर देंगे, P कितना हो गया two forty nine ten to power three, M naught कितना हो गया, हाइड्रोजन गैस है तो 2 होगा, है ना, और आर कितना क्वेश्चन में दिया हुआ 8.3 और ये 300 केल्विन। इसे सॉल्व करोगे और I guess ये 0.2 केजी पर मीटर क्यूब आ जाएगी सॉल्व करने पर। मेरे यहाँ पर ये ऑप्शन नंबर में दिया गया है इस सेट में नंबर 2, तो ये हो गया नंबर 2। बात करते हैं आगे 140, क्वेश्चन नंबर 140। A ray is incident at an angle of incidence I on one surface of a small angle prism. तो स्मॉल एंगल प्रिज्म है, ठीक है, कहा गया है, आगे क्वेश्चन मैं रीड कर देता हूं। With angle of prism A, ये एंगल ऑफ प्रिज्म ए दिया गया है, कहा जा रहा है इमर्ज जहां से कर रहा है, इमर्ज नॉर्मली कर रहा है from the opposite surface. If the refractive index of the material of the prism is mu, then the angle of incidence is nearly equals to. तो यहां से क्या एंगल पे इंसिडेंट किया गया होगा, जबकि यहां से जो इमर्ज कर रहा है वो नॉर्मली इमर्ज कर रहा है, मतलब एंगल ऑफ इमर्जेंस कितना है, जीरो। तो मैं फटाफट लिखता हूँ A equals to R one plus R two, ये फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, है। और यहां पर अगर ई जीरो है तो मतलब करस्पॉन्डिंग are भी जीरो होगा, तो A equals to R one, right, A equals to R one. बच्चों एक और बात, sine I by sine R हम लोग जानते हैं, हम लोग लगा सकते हैं हमेशा जब भी रिफ्रैक्शन होता है। और यहाँ कह दिया गया एंगल छोटा है तो हम लोग इसको आई बाई are लिख दें। मैं आगे से आर वन को तो इसे आर वन कह देता हूँ, तो भाई आर वन क्या होगा, आई बाई म्यू, ठीक है ना। फटाफट अगर अपने इसको प्लग कर दें यहाँ पर तो ये क्या हो जाएगा, A equals to I by mu, which is like mu times A equals to I. तो ये अपना आंसर हो गया mu into A equals to I. तो भाई ये ऑप्शन नंबर कहाँ पर है, ये है ऑप्शन नंबर 3 मेरे इस सेट में। 3 बोल दो, सी बोल दो, ऑब्वियसली यहाँ पे A one two three four form में दिया हुआ है तो इसलिए लोग 3 बोल रहे हैं, ठीक है। और क्वेश्चंस एक बार आप लोग पीडीएफ नीचे मैं लिंक शेयर कर दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बस चेक कर लेना। और I guess फिर थोड़ा मैच करने में या फिर मिलाने में आसान होगा, ठीक है। मार्क करते रहो, और जिन बच्चों को आगे के लिए भाई सीख लेना है, सीख भी ले सकते हो कि क्वेश्चंस कितने डायरेक्ट आते हैं। ज्यादातर क्वेश्चन काफी डायरेक्ट और काफी क्वेश्चन काफी थ्योरेटिकल है, ठीक है। क्वेश्चंस काफी थ्योरेटिकल आई है, तो I hope बच्चों को काफी दिक्कत नहीं हुआ होगा, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 141, 141, two cylinders A and B of equal capacity are connected to each other via stopcock. तो कहा जा रहा है यहां पर इस तरह से एक स्टॉप कॉक लगा दिया गया है, ठीक है, और ऐसा एक कंटेनर, एक कंटेनर खाली है, एक कंटेनर भरा हुआ है, और ये पूरा इंसुलेटेड है, सिस्टम पूरा इंसुलेटेड है, और ये सडनली हटा दिया गया, तो क्या वहां सडनली यहां से गैस पूरा फटाक से एक्सपैंड करेगा? जब ये प्रोसेस फास्ट हो, ये प्रोसेस क्या होगा, ये एक एडियाबैटिक एक्सपेंशन होगा। भाई देखो बाहर से तो हीट एक्सचेंज हो नहीं पा रहा, ऊपर से फास्ट प्रोसेस है तो एडियाबैटिक एक्सपेंशन होगा। Obviously throughout the container pressure constant था नहीं, है ना, जब सडन एक्सपेंशन हो तो वो वर्क करेगा, टेम्परेचर डिक्रीज करेगा, तो आइसोथर्मल होगा नहीं, आइसोकोरिक है ही नहीं, तो एडियाबैटिक ही बचा। तो यहाँ पे बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था कि भाई कौन सा प्रोसेस है ये, तो एडियाबैटिक ऑप्शन नंबर टू मेरे इस सेट के हिसाब से। आप लोग अपना अपना सेट चेक करते रहना कि आप लोग के सेट में कहां पर है ये। 142, the energy equivalent of 0.5 gram of substance is, तो भाई 0.5 ग्राम अगर ये मास है तो E equals to M C square का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। बड़े ध्यान से यहाँ पे 0.5 टेन पर माइनस थ्री कर दो, और C कितना है थ्री टेन पर एट, तो नाइन टेन पर सिक्सटीन, है ना। सॉल्व करोगे जो भी होगा अपना यहाँ से आंसर निकल आएगा। मैं अगर स्ट्रेट अवे आंसर बताऊं तो स्ट्रेट अवे आंसर 4.5 टेन पर थर्टीन जूल्स आएगी, ध्यान रखना। मुझे लगभग ये आंसर याद भी है क्योंकि ये पीछे भी क्वेश्चंस आई हुई है, मतलब ऐसा कोई नया क्वेश्चन नहीं है ये। तो नीट में अधिकतर क्वेश्चन नए नहीं आ रहे, रादर एक आध क्वेश्चन बस वैल्यू चेंज की गई है अगर पहले कभी नहीं आई है तो। 143 नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, ये ऑप्शन नंबर कहां पर है, ये है ऑप्शन नंबर टू मेरे सेट के हिसाब से, ठीक है। मैं वो सेट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दे रहा हूं। 143, a body weighs 72 newton on the earth surface, ठीक है, तो भाई अर्थ सरफेस पे अगर 72 न्यूटन वेट नापा जा रहा है तो तुमको पता है कि अर्थ सरफेस मतलब क्या हो गया, G M into M by R square. 144 weight कितना होता है, G M into M by R square, ठीक है ना। अब जब बोला जा रहा है ये अर्थ सरफेस से जो भी रेडियस है उसका आधा रेडियस की ऊंचाई तक ले गए, यहां पे कितना वेट होगा, टोटल डिस्टेंस कितना हो गया अभी, G M into M three R by two का स्क्वायर, ठीक है, ये सेवेंटी टू है याद रखना। तो ये कितना हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा फोर बाई नाइन स्क्वायर हुआ है और बाकी तो वही है, है ना। ये कितना है four by nine into seventy two, कितना हो जाएगा एट फोर ज़ा थर्टी टू न्यूटन्स, यस और नो, समझ रहे हो बच्चों, ध्यान से देखो भाई, ठीक है। ऑप्शन नंबर कहां पे मैच कर रहा है अपने सेट में, नंबर टू, ठीक है, 144 का नंबर टू। आगे चलते बच्चों, वन हंड्रेड फोर्टी फोर हो गया ना, मैंने 142 किया, ये 143 था, सॉरी, मैं अब 144 करने वाला हूं, ठीक है, पार्डन मी, माफ करना, ये 143 था मेरे सेट के हिसाब से। 144, the solid which have the negative temperature coefficient of resistance are, तो भाई मैं बता दूं स्ट्रेट अवे, टेम्परेचर बढ़ने से जनरली हम लोग जानते हैं रेजिस्टेंस बढ़ता है, बट रेजिस्टेंस घटता है किसमें, सेमीकंडक्टर्स में। यहाँ पे क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ने से ना फ्री इलेक्ट्रॉन्स और होल्स पेयर बढ़ते हैं, है कि नहीं, और फ्री इलेक्ट्रॉन होल पेयर बढ़े तो करंट का फ्लो आराम से हो पाएगा, मतलब वहां पे कनेक्टिविटी बढ़ेगा, रेजिस्टिविटी और रेजिस्टेंस घटेगा। तो यहाँ पे क्या आंसर होगा, सेमीकंडक्टर ओनली। ठीक है, तो 144 का मेरे सेट के हिसाब से नंबर 3। 145 बच्चों देखो कितना स्ट्रेट थ्योरी क्वेश्चन था ये। 145 the phase difference between the displacement and the acceleration of a particle in a simple harmonic motion. तो भाई सिंपल हार्मोनिक मोशन में डिस्प्लेसमेंट और एक्सेलरेशन में हम लोग को फेज डिफरेंस की बात करनी है। ऐसे क्वेश्चन में स्ट्रेट अवे का ग्राफ बना लो तो काम काफी आसान हो जाता है। आई होप मैक्सिमम लोग को इसकी बेसिक ग्राफ याद होगी। हम लोग जब स्टार्ट करते हैं ना एसएचएम, तो स्टार्टिंग में ही एक ग्राफ बनाते हैं एक्स की और ए की ग्राफ ठीक इसकी उल्टी होती है। हम लोग रिलेशन पढ़ते हैं equals to minus omega square x. तो जो भी फेज में एक्स है ठीक इसके उल्टे फेज में ए है। हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे पाई का फेज डिफरेंस है, फिर यहाँ पे पाई का फेज डिफरेंस है, ठीक उल्टा फेज है ना, पाई का फेज डिफरेंस है। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर 1 मेरे सेट के हिसाब से। 145 1, 146 next. Okay, a screw gauge has least count of 0.01 mm and there are 50 divisions on its circular scale. तो बच्चों क्वेश्चन है कि हम लोग को रिलेट करना है इन लोग को, ठीक है, हम लोग को रिलेट करना है किसको, पिच को और लीस्ट काउंट को। अगर ऐसे क्वेश्चन कभी भी आती है तो हम लोग को स्ट्रेट फॉर्मूला पता है, और मैंने इसे क्लास में ही बताया था, ठीक है, हम लोग ने स्ट्रेट में क्लास में बात भी की थी भाई इस पर, जब हम लोग नॉर्मल क्लासेस करते हैं, तो आई होप सबको फॉर्मूला पता होगा। Least count, least count into number of divisions on circular scale. Straight away कर दो भाई। लीस्ट काउंट कितनी है भाई, 0.01 mm। आई होप याद होगा, least count is pitch by number of divisions, है ना, इनटू कितना है 50, और ये एम एम है तो क्या हो जाएगा ये 0.5 mm। क्या ऐसी कोई ऑप्शन है? हाँ ऐसी ऑप्शन है नंबर 3। आगे बढ़ते हैं 147, क्वेश्चन नंबर 147 भाई, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 147, in a guitar two strings A and B made of same material are slightly out of tune, मतलब दोनों में एक हल्का सा फ्रीक्वेंसी डिफरेंस है। मैं यहां करता हूं 147 भाई, ठीक है, चलो 147, uh, क्या बोला जा रहा है, दो गिटार के स्ट्रिंग्स है, हल्के से आउट ऑफ ट्यून, उन लोगों में बीट बन रही है 6 की, ठीक है। I guess आपको क्वेश्चन मिल गया होगा। क्वेश्चन है in a guitar two strings A and B made of same material are slightly out of tune, question देखते रहो, ठीक है, and produces beats of frequency 6 hertz, तो 6 हर्ट्ज की बीट फ्रीक्वेंसी है। When tension in B is slightly decreased, अगर बी में टेंशन डिक्रीज कर दी गई, अब मुझे ना पता है कि F A minus F B 6 है, मुझे नहीं पता कि F A minus F B कि F B minus F A है, पर अगला लाइन ही समझाता है कि F A minus F B होगा। कैसे देखो, बोला जा रहा है कि जब बीट फ्रीक्वेंसी डिक्रीज की जाए, इन्होंने घुमा के कहा, इन्होंने कहा जब टेंशन डिक्रीज की गई तो पहला बात क्या होगा, टेंशन डिक्रीज करने से फ्रीक्वेंसी डिक्रीज करता है। कैसे, F equals to N V by two L, ये फॉर्मूला याद होगा, अगर याद नहीं हो तो इसका आगे का फॉर्म याद करो, root over T by mu, ये फॉर्मूला फॉर स्ट्रिंग है ना। तो अगर टेंशन डिक्रीज होगा तो फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होगा। हम्म, कहा गया टेंशन डिक्रीज हुआ और अब बीट फ्रीक्वेंसी यहाँ पर सेवन हो गई। तो भाई देखो अगर टेंशन डिक्रीज हो तो बीट फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होगा एफ बी का, अगर टेंशन डिक्रीज हो तो एफ बी का फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होगा। और अगर ये F B minus F A होता तो ये डिफरेंस घटता, क्यों? क्योंकि ये घटता तो क्या होता है, डिफरेंस घटता तो एज अ होल ये बीट फ्रीक्वेंसी सिक्स से फाइव या फोर की तरफ जाता। पर यहाँ पे भी क्या हो रहा है, यहाँ पे ऐसा नहीं हो कि ऐसा हो रहा है कि यहाँ पे डिफरेंस बोल रहा है अब सेवन की तरफ जा रहा है, मतलब पक्का ऐसा एक्सप्रेशन होगा। तो अपने इसी को फिर लिख के आगे काम करते हैं, ठीक है। और कहा गया ये कितना है फाइव हंड्रेड थर्टी, तो minus six equals to F B, वो इधर आ गया तो five hundred twenty four equals to F B, ठीक है। छोटी सी गलती अगर हो सकती है तो ये हो सकती है कि अपने F B minus F A ले ले, तो बस यही गलती होनी पॉसिबल, और कोई गलती होना पॉसिबल भी नहीं है यहाँ पर। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू मेरे इस सेट के हिसाब से, ठीक है। आगे बात करते हैं one hundred forty eight, one hundred forty eight, I hope सबको सारे क्वेश्चन समझ में आ रही होगी भाई। One hundred forty eight, one forty eight, two particles of mass five kg and ten kg respectively are attached to the two ends of a rigid rod of length one meter with a negligible mass. Uh, the center of mass of the system from five kg. तो भाई अगर एक फाइव केजी की मास है और ये टेन केजी की मास है, ठीक है, और ये दूरी वन मीटर बता दी गई है, तो यहाँ सेंटर ऑफ मास कितने दूर पे है, सवाल ये है। तो बच्चों देखो बहुत सिंपल सा बात होता है, अगर ये अपने इसको आर वन कहते हैं और इसे अपने are to कहते हैं, इसे एम वन कहते हैं और इसे एम टू कहते हैं, तो हम लोग जानते हैं M one by M two is equals to R two by R one. वही मोमेंट ऑफ मास वाला कॉन्सेप्ट है, क्या था M one R one minus M two R two must be zero, है ना। तो ये आर वन है। अब देखो अगर एम वन लिखते हैं पाँच और एम टू लिखते हैं दस, तो ये कितना हो गया वन बाई टू। और हम लोग को पता है कि अगर भारी की तरफ सेंटर ऑफ मास होगा, ये ये बड़ा होगा, ये लेंथ छोटा होगा, because भारी की तरफ सेंटर ऑफ मास सरकेगा। तो ये बड़ा ऑब्वियस बात है। तो आर वन निकालना है अपने को, आर वन क्या होगा वन बाई टू है ना, तो two by one plus two दिख रहा है, R two by R one is one by two, तो आर वन के पैरेलल में ये टू है, तो two by one plus two of total, total कितना है वन, मतलब टू बाई थ्री ऑफ टोटल, मतलब कितना हो गया ये लगभग पॉइंट सिक्स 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 है ना मीटर, मतलब sixty six point six six centimetre, या फिर ऑप्शन देखो, ऑप्शन में सिक्सटी सेवन सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो सिक्सटी सिक्स को भी मार्क करते अगर वो होता तो, पर यहां पर ऑप्शन दिया हुआ है सिक्सटी सेवन सेंटीमीटर, मेरे सेट में नंबर थ्री में है ये आंसर, ठीक है। वन हंड्रेड फोर्टी नाइन नेक्स्ट, ओके, काफी काफी सिंपल क्वेश्चन, शायद जो बच्चे वेक्टर्स पढ़े हैं कभी भी हल्का सा भी उनको ये सॉल्व करने में दिक्कत नहीं हुआ होगा। 149 क्वेश्चन है टॉर्क अबाउट ओरिजिन, ठीक है, when a force of 3 j cap newton acts on a particle whose position vector is 2 k cap. तो भाई आर क्रॉस एफ फॉर्मूला होता है, ठीक है, और यहां पर आर बता दिया गया है टू के कैप और ये है थ्री जे कैप। तो भाई टू थ्री, टू थ्री सिक्स, और एक बार देख लो I J K, I cross J K, J cross K I, K cross J उल्टा घूमेंगे तो माइनस आई। तो आंसर कौन सा हुआ भाई यहाँ पर 149 का ऑप्शन 3 मेरे इस सेट के हिसाब से 150। चलो भाई डेढ़ सौ लगा। Light with an average flux of 20 watt per centimetre square falls on a non reflecting surface. ये क्वेश्चन में एक्चुअली पहले मोमेंटम पर क्वेश्चन आता था, ठीक है, नॉन रिफ्लेक्टिंग सरफेस बोलने पर मोमेंटम पर क्वेश्चन आता था। जो बच्चे मॉडर्न फिजिक्स को पढ़ेंगे वहां पे आगे चलकर फोटोन वाले टॉपिक में ही आता है, फोटोन या फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में। तो अभी यहाँ पे क्वेश्चन काफी सिंपल कर दिया गया। क्वेश्चन बोला गया है कि एवरेज फ्लक्स है 20 वॉट पर सेंटीमीटर स्क्वायर, किस पर गिर रहा है, 20 सेंटीमीटर स्क्वायर के एरिया पर, और कितने देर के लिए, एक मिनट के लिए। Find out the energy fall. तो एनर्जी मेरे को दिख रहा है straight away, flux into area into time. क्यों पता है मुझे, पता है इसका यूनिट क्या है, 20 वॉट पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, चेक करते चलो। और ये 20 सेंटीमीटर स्क्वायर है और टाइम को मैंने लिख दिया 60 सेकंड्स बिकॉज ये वॉट है, वॉट के तो जूल पर सेकंड, तो सेंटीमीटर स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर कट गया, और मैं वॉट को अगर लिख दूं जूल पर सेकंड तो सेकंड सेकंड भी कट गया। तो मतलब आंसर जूल में आ रहा है और निकालना एनर्जी था, मतलब मैंने सही चीज किया। इससे भी सोच सकते हो। तो 20 इंटू ट्वेंटी इंटू सिक्सटी कितना हो जाएगा, टू फोर छः इंटू चौबीस, छः इंटू चार चौबीस, एक दो तीन जीरो। तो शायद ये twenty four into ten power three joules option है। हाँ ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 3 मेरे सेट के अनुसार। मैं ट्राई करता हूँ 151 को भी यही करने का, ठीक है। Spherical conductor of radius 10 centimetre has a charge of कितना, three point two ten minus seven coulomb distribute uniformly, what is the magnitude of the electric field. मतलब एक ऐसा चार्ज्ड uh, है, एक स्फीयर है, यहाँ पे 10 सेंटीमीटर तक की दूरी है और निकालना अपने को इलेक्ट्रिक फील्ड है 15 पर जो बाहर है। तो बाहर के लिए ई का फॉर्मूला लोग पढ़ते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, K Q by R square, straight away बस फॉर्मूला पुट कर देना है, ठीक है बच्चों, फॉर्मूला पुट कर देना बस। के क्यू बाई आर स्क्वायर, के कितना है नाइन टेन पर नाइन, क्यू दिया हुआ है three point two ten पर माइनस सेवन, ठीक है, और आर कितना दिया हुआ है 15 ना, 15 मतलब 0.15 का स्क्वायर। सॉल्व करने पर जो आएगा वही आंसर होगा straight away, and I am very hopeful answer 1.28 ten पर 5 आएगा शायद, एक बार चेक कर लेना, ठीक है, इसे कैलकुलेट करके एक बार देख लेना। 1.28 टेन पर 5 न्यूटन पर कूलम आने वाला है होपफुली, ठीक है बच्चों।
और ऐसा ऑप्शन है, हाँ ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर टू। यहाँ पे तो लगभग इस क्वेश्चन में तो सिर्फ खेल है ये इस पावर का, अधिकतर सबके ऑप्शन सेम है, बस पावर है गलती है। तो तुम बस पावर पे काम करो, टेन टू पावर नाइन है यहाँ पर, है ना, और ट्राई करो यहाँ पे वन, ऐसा एक नंबर के बाद सारा डेसिमल आ जाए तो ऐसा कुछ ट्राई करना और यहाँ से सिंप्लीफाई कर लेना, ठीक है। तो वो जब समझ में आएगा तुम्हारा अप्रोच सही जा रहा है कि नहीं जा रहा है, तो फॉर्मूला भी सही चेक हो जाएगा लगे यहाँ तो, अगर वैसा कुछ एक्सप्रेशन आ रहा है तो, ठीक है। मतलब क्वेश्चन काफ़ी सिंपल और काफ़ी स्ट्रेट है, कैलकुलेशन वाली एरर होगी या तो सिली मिस्टेक्स होंगे। मुझे पता जो बच्चे करके आए होंगे वो या तो दुखी होंगे सिली मिस्टेक्स के लिए, या कभी कभार कुछ क्वेश्चन नजर में नहीं पड़ते जब लोग रश में रहते हैं, देख के लगता है एग्जाम में कि शायद नहीं होगा, जब लोग पेशेंटली नहीं पढ़ते हैं। 152, ठीक है। In a certain region of space with volume 0.2 meter cube, electric potential is found to be 5 volt throughout. भैया अगर वोल्टेज थ्रू आउट सेम है, वोल्टेज थ्रू आउट अगर 5 वोल्ट है, मतलब मैं इमेजिन करूँ एक कंडक्टर के अंदर में हर एक पॉइंट पर अगर 5 वोल्ट है, हर एक पॉइंट पे 5 वोल्ट है, मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड है ही नहीं, यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड है ही नहीं। अगर चेंज ऑफ पोटेंशियल नहीं है तो E equals to minus D V by D R पढ़ते थे ना, अगर वी कांस्टेंट मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो, तो भैया कहीं ऑप्शन दिख रहा है जीरो वाला? क्वेश्चन है magnitude of electric field zero, number one. 153, देखो देखो बच्चों, देखो, देखते रहो देखते रहो। The increase in the width of the depletion region in a PN junction diode is due to, theoretical question, depletion region कब बढ़ता है? जब रिवर्स बायस लगाया जाता है। तो ऑप्शन कौन सा होगा? नंबर टू, मेरे सेट में number two reverse biased. 154 straight theory question था भाई। मॉडर्न फिजिक्स कुछ बच्चे बोलते नहीं आया भाई, मॉडर्न फिजिक्स पे आए हैं क्वेश्चन, मैं दिखाता हूँ भाई, हम लोग गिनते भी है लास्ट में। 154, A 40 microfarad capacitor is connected to a 200 volt 50 hertz AC supply. The RMS value of the current in the circuit is nearly. तो भाई I R M S के लिए फॉर्मूला मुझे याद रहता है, V R M S by Z है अगर ए सी की बात हो। डीसी में बाई are होता है, एसी में जेड होता है, जेड में सब कुछ आता है। तो यहाँ पर ये 200 वोल्ट जो दिया है ना, ये एसी, ये आर एम एस है, जब ना बताया जाए तो वो आर एम एस होता है। और फॉर्मूला सबको पता होगा, यहाँ पे सिर्फ कैपेसिटर तो वन बाई ओमेगा सी, और ये ओमेगा मतलब हो गया, इसको ऊपर ले गए, ये हो गया ओमेगा सी, ऊपर चला गया वन बाई ओमेगा सी। तो 200 ओमेगा कितना होगा, two pi into F, F बताया क्वेश्चन में 50, मार्क करो 50, और ये कितना 40 सेंट पर माइनस सिक्स। इसे सॉल्व कर लो। और क्या आंसर पाई के फॉर्म में छोड़ा हुआ है? आ, आंसर पाई के फॉर्म में नहीं छोड़ा गया है, तो अपने को थोड़ा सा कैलकुलेशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो कैलकुलेशन करना पड़ेगा और अप्रॉक्सीमेटली आंसर 2.51 आ रहा है मेरा, तो 51 है नहीं 5 ही है, तो 2.5 एम्पियर ये आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। आगे बात करते हैं। मेरे पास लैपटॉप में क्वेश्चन खुला हुआ है और बच्चे ने भेजा था तो मैं वहीं से क्वेश्चन पढ़ पढ़ के सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। <clears throat> किसी को कुछ डाउट रहे, कोई प्रॉब्लम ना समझ में आए तो ज़रूर बताना, मैं उसे वापस और डिटेल कर दूंगा। मुझे अगर मौका मिला तो मैं आने वाले दिनों में इस पर और डिटेल एनालिसिस भी दूंगा, ठीक है भाई।
तो इसे हटा देते हैं। नेक्स्ट, ओके, 155। जिन बच्चों को लग रहा है कि सर सीधे सीधे आंसर देखना है या फिर लिमिटेड क्वेश्चंस देखना है तो आप लोग निकालो इसको, डाउन इसको जो मैंने लिंक शेयर किया उसमें देखो, जो जो क्वेश्चन चेक करना उस पर फटाफट आ जाओ, आगे बढ़ा बढ़ा के देख लो और या फिर स्पीड अप करके देख लो, ठीक है। मैं करते हुए जा रहा हूँ, जिनको लगे कि सर स्पीड ज़्यादा तो स्लो डाउन भी कर लो। 155 भाई एक फॉर्मूला है मीन फ्री पाथ पे क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है? The mean free path for a gas with molecular diameter d and number of density number density n can be expressed as. ये एक फॉर्मूला है केटीजी में पढ़ाया जाता है, one by root two, one by root two pi d square n by V, ठीक है भाई, ये एक फॉर्मूला है। तो आई होप ये एन बाई वी को ही हम लोग स्मॉल एन बोल रहे हैं, डेंसिटी, तो one by root two pi d square small n. कौन सा ऐसा ऑप्शन है भाई? ऑप्शन नंबर 2 है मेरे सेट में, ठीक है। 156 नेक्स्ट, ठीक है, okay. Four for transistor action which of the following statement is correct. सबसे सिंपल क्वेश्चन, ट्रांजिस्टर एक्शन के लिए कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है यहां पर? Base region must be very thin and lightly doped. अब जिसके सेट में जहां पर आ रहा है देख लो, मेरे सेट में यहां पे नंबर 4 पर है, ठीक है। Base region must be very thin and lightly doped. Okay, 157, light of frequency 1.5 times the threshold frequency is incident on a photosensitive material. तो बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ध्यान से देखो। 157, जो फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट की गई है वो 1.5 टाइम्स द थ्रेशोल्ड है। क्वेश्चन में आगे बोला जा रहा है कि what will be the photoelectric current if the frequency is halved. जो पहले था उसे हाफ कर दिया गया, तो नया वाला फ्रीक्वेंसी इसका हाफ है। हाफ मतलब 1.5 by two into F naught, मतलब point seven five, point seven five F naught. तो भैया ये अब ये कितना होगा, ये लगभग अब थ्रेशोल्ड से कम हो गया तो फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट ही नहीं होगा, इलेक्ट्रॉन निकलेंगे नहीं, करंट का बात ही नहीं होगा, तो यहाँ पे जीरो रहेगा करंट, ठीक है। ऑप्शन है जीरो वाला, हाँ है, ऑप्शन नंबर 4 है मेरे सेट में, मार्क कर दो। ऑप्शन नंबर 4 बोलो, ऑप्शन नंबर डी बोलना है डी बोलो, ठीक है। 158, आई गेस ये समझ में आ रही है सबको भाई। 158, okay, 158, when uranium U thirty two thirty five ninety two is bombarded with neutron. बहुत स्ट्रेट क्वेश्चन है, मॉडर्न फिजिक्स का क्वेश्चन है। वापस हम लोग शायद सब लोग जानते भी हो, रिएक्शन एक्ट हो। यूरेनियम 235 अगर 92 है, वो थोड़ा सा रेडियो एक्टिव होता है, उसको न्यूट्रॉन से हिट करवाते हैं, वो बम्बार्ड कराता है, वहाँ पे क्रिप्टन, 3 न्यूट्रॉन, एक बेरियम निकलता है। अगर उतना समझ में नहीं आया तो देखो क्वेश्चन में दिया हुआ है यूरेनियम 235 ऐसे, हाँ, और क्रिप्टन लिख दिया गया 89, ऊपर में 89 है, नीचे में जो भी हो 36, 89, 88 मैं देख नहीं पा रहा हूँ, हाँ 89 है। तो ऊपर का सम तो लगभग सब मिलाकर 235 होना चाहिए प्लस 3 न्यूट्रॉन, तो कम से कम 140 के आसपास तो होना चाहिए ना, तब तो 235 पहुंचेगा। और 140 में सिर्फ एक ही ऑप्शन है, वो बेरियम है। अगर मेरे को नहीं भी आता ना, मैं यहां से बस एक ट्रायल एरर मेथड से चेक कर सकता हूं कि क्या जोड़ने पर यहां पे आ, ये 235 बनेगा। तीन न्यूट्रॉन थे, ये फिर ये एक ही ऑप्शन है जो उतना क्लोज भी जा रहा है, वो है बेरियम, ऑप्शन नंबर 156, ठीक है, 159। Next, okay, the energy required to break one bond in DNA is ten power minus twenty joules. बच्चों देखो 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है 1.6 ten power minus nineteen joules. मैं अगर, अ, बोथ साइड, अच्छा मैं इसे पहले नीचे ले जाऊं और डीएनए नाम का लिया, कोई काम का नहीं है डीएनए, और मल्टीप्लाई बोथ साइड टेन पावर माइनस ट्वेंटी, समझ आ रहा है? मैं 1 जूल के लिए इतना ten power minus twenty both sides, है ना। तो अब ये क्या हो गया भाई, ये हो गया, अ, टेन पावर माइनस नाइनटीन, टेन पावर माइनस नाइनटीन कट जाएगा, ऊपर आता टेन पावर माइनस वन बच जाएगा सिर्फ, है ना, माइनस ट्वेंटी था ऊपर। तो अब ये जो है ये क्या है भाई, 0.1 बाई 1.6, ठीक है, ये टेन पावर माइनस ट्वेंटी जूल्स है, समझ आ रहा है। तो ये पॉइंट, ये पॉइंट कट गया, तो एक बाई सोलह, एक बाई सोलह। अब सॉल्व कैसे करोगे, यहाँ पे डेसिमल लगाओगे 0.10, फिर आके कुछ आगे लगाओगे, क्यों, 10 पर नहीं डिवाइड होगा, 100 पर ही डिवाइड होगा, गलती से यहीं पे होने वाला है। आपने 10 लगाए तो 10 बाई सोलह पर डिवाइड नहीं हुआ, तो डेसिमल लगाए नहीं काम बना, एक और जीरो लगाना तो एक और जीरो लगाए, फिर तब बना सौ बाई सोलह। सौ बाई सोलह मतलब, अ, सिक्सटीन सिक्स नाइन्टी सिक्स, उसे 40 बनेगा, फिर जो भी होगा, पर 0.06 के बाद जो होगा, 0.06 वाला कोई ऑप्शन है? हाँ है, ऑप्शन नंबर 3 मेरे सेट में है। ठीक है बच्चों, ध्यान से, यहाँ पे बस यही सॉल्विंग में छोटी सी गलती हो सकती है, and I hope and I expect अधिकतर बच्चे यहाँ पर सिली मिस्टेक ही कर सकते हैं। आई गेस सबको समझ में आ रहा होगा, है ना। टेन पावर माइनस ट्वेंटी जूल मतलब कितने इलेक्ट्रॉन वोल्ट, अल्टीमेटली बस एक कन्वर्जन करना था, ये क्वेश्चन में कुछ था ही नहीं, एक मैथमेटिक्स था बस। मैं इसलिए बोलता हूँ भाई सबको ना एक बेसिक लेवल का मैथ्स तगड़ा रखना चाहिए, बहुत जरूरी है। तो two bodies of mass 4 KG and 6 KG are tied to end of a massless string. हम लोग ने, अ, शॉर्ट ट्रिक वीडियोस में भी इस पे बात की थी, है ना। ये 6 के जी, ये 4 के जी, और हम लोग को इसका एक्सेलरेशन निकालना है। हम लोग जानते हैं ये क्या होगा, सिक्स जी, इधर क्या है फोर जी, तो क्या लिखेंगे six G minus four G by net mass. Shortcut, net pulling force, net pulling force, six G minus four G by net mass, कितना हो जाएगा ये टू जी बाई टेन, सिंप्लीफाई करो कितना हो जाएगा ये जी बाई फाइव, आंसर खत्म। क्या है फिर इसका ऑप्शन, ऑप्शन नंबर 3 मेरे सेट में, 161, ठीक है। A wire of length L, area of cross section A is hanging from a fixed support. The length of the wire changes to L1 when mass M is uh, suspended from it. तो पहले L से वो L1 हो गया, अपने को यंग मॉडल्स बताना है। तो यंग मॉडल्स क्या होता है, stress mg by area by strain. तो स्ट्रेन क्या है, डिफॉर्मेशन बाय ओरिजिनल लेंथ। तो डिफॉर्मेशन क्या होगा, L1 minus L। ये नया लेंथ है, ये चेंज लेंथ नहीं है। बोला पहले L था और अब हो गया L1, तो what is the change, L1 minus L by the original length. This is Young modulus. बच्चों यहां पे गलती मत कर देना, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना। ऑप्शन नंबर 4 है मेरे इस सेट के मुताबिक, ठीक है। 162, The average thermal energy for monatomic gas. बच्चों एक बात याद रखना, जो average kinetic energy per molecule हम लोग पढ़ते हैं, केटीजी में भी पढ़ते हैं, और जब हम लोग इंटरनल एनर्जी के लिए एक्सप्रेशन डिराइव करते हैं तभी भी पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? पर डिग्री ऑफ फ्रीडम, है ना, क्या होता है एनर्जी पर मॉलिक्यूल? हाफ के टी। तो अगर मोनोएटॉमिक गैस हो तो क्या होता है डिग्री ऑफ फ्रीडम इसकी तीन होती है, खाली ट्रांसलेटरी सबको पता है, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, थ्री बाई टू के टी, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर कौन सा था, 162, और ये मेरे ऑप्शन नंबर में कहां पर है, ऑप्शन नंबर 2 पर है, 163। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। Okay, which of the following graph represents the variation of resistivity with temperature? ये एक थियरी है वापस। हम लोग बहुत लोग सोचते हैं कि शायद रेजिस्टेंस या फिर रेजिस्टिविटी टेम्परेचर पर लीनियरली डिपेंड करती है, नहीं, एक्चुअली डिपेंड ऐसे करती है। हम लोग जब छोटे चेंज ऑफ टेम्परेचर बात करते हैं तब उसको लगभग लीनियरली अप्रॉक्सीमेट करते हैं, पर होता ऐसा है, ठीक है, एक, एक कर्व होता है ये। तो आई होप ये थियरी में सबको पता होगा। मेरे यहाँ पर ऑप्शन नंबर पर है ये नंबर 3 पर मेरे सेट में, ठीक है, 164। नेक्स्ट, ओके, कलर कोड पे क्वेश्चन है भाई। कलर कोड आते ही मैंने मुझे पहले बी बी रॉय लिखने का मन करता है। बी बी रॉय क्या था, of Great Britain has very good wife wearing gold silver, wearing gold silver necklace, है ना, जो भी। तो पहला वाला बी होता है black, brown, red, orange, yellow, green, blue, violet. इसके बाद का मेरे को मतलब नहीं है बिकॉज जो कलर यूज किया गया इसमें से है क्या क्या है भाई, yellow, violet, brown, gold. Yellow, violet, yellow मतलब 4, वायलेट मतलब 7, ब्राउन मतलब टेन टू द पावर 1, है ना। पहला दो डिजिट, तीसरा वाला मल्टीप्लायर होता है, प्लस माइनस गोल्ड मतलब 5%, सिल्वर 10% और कलरलेस पे 20%, है ना। यही अपना काम का था। तो 470 plus minus 5% is the answer. तो भाई ये था कलर कोड पर एक क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ऑप्शन हो गया नंबर 4, ऑप्शन नंबर 4 मेरे सेट के हिसाब से, ठीक है। आई होप समय आ रहा होगा भाई बच्चों। हम लोग बचे हुए क्वेश्चंस, बचे हुए 15 क्वेश्चन नेक्स्ट सेट में करने वाले हैं, ठीक है। मैं नेक्स्ट वीडियो में देने वाला हूँ, मुझे इस वीडियो को एक बार के लिए एंड करना पड़ेगा। मैं इसे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है बच्चों। फटाफट हम 65 कर लें, फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करते हैं, और मैं बचे हुए एनालिसिस भी नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। In Y D S C experiment fringe width पर बात की जा रही है, बोला जा रहा है कि एक वाई डी एस सी एक्सपेरिमेंट किया गया है और ये कैपिटल डी है, ये स्मॉल डी है, ठीक है। क्वेश्चन बोला जा रहा है कि if the separation between the coherent source is halved and the distance between the screen uh, is doubled, fringe width क्या होगा? तो पहले फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला क्या लिख दो, लैम्डा डी बाई डी, ये लिख दो मैं डब्ल्यू वन, तो डब्ल्यू टू क्या होगा, लैम्डा वही है, कैपिटल डी हो गया डबल, ये हो गया half, 4 times lambda D by small D, मतलब 4 टाइम्स विथ 1, ऑप्शन नंबर 3, ठीक है। आगे बात करते हैं 166 से। मैं वापस कंटिन्यू करता हूँ, यहाँ तक सब लोग बच्चों कॉपी कर लो, ठीक है, और किसी को डाउट है जरूर बताना, ठीक है।